हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं Krishna Lodhiyal, फाइनेंशियल एडवाइजर। आज की इस इंफॉर्मेटिव वीडियो में lic Bima Ratna plan number 864 versus lic Dhan Rekha plan 863 का एक अनबायस्ड comparison करने वाला हूं। हालांकि दोनों पॉलिसियां गारंटीड रिटर्न देने वाली पॉलिसियां हैं, लेकिन उसके बावजूद कौन सी पॉलिसी ज़्यादा फायदेमंद है, ये सवाल बहुत लोगों के दिमाग में है, क्योंकि अभी-अभी bima ratna प्लान लॉन्च हुआ है और कई लोगों को इस प्लान की इन डेप्थ नॉलेज नहीं है। तो इस वीडियो में मैं दोनों पॉलिसीज का comparison करने वाला हूं। हालांकि मैंने इससे पहले अपने इसी यूट्यूब चैनल पर एलआईसी का bima ratna प्लान का पूरा डिटेल्ड वीडियो बनाया है और उसका comparison एलआईसी की करोड़पति पॉलिसी जीवन लाभ से कर चुका हूं। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो आप जाकर के मेरे चैनल Krishna Lodhiyal पर देख सकते हैं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर सकते हैं, क्योंकि ऐसी ही इंफॉर्मेटिव कंटेंट यहाँ पर डेली आपको वीडियो के माध्यम से देखने को मिलता रहता है। चलिए फटाफट अपने कंटेंट की तरफ बढ़ते हैं। दोस्तों यहाँ पर दो चार्ट आपको दो प्रेजेंटेशन दिख रही होंगी। पहला है bima ratna का, दूसरा है lic dhan rekha का। bima ratna पॉलिसी में मैंने एवरेज एज लिया है 30 साल का प्रपोजर है, और वहीं धन रेखा प्लान में भी बिल्कुल मैंने सेम रखा है 30 साल का। 15 लाख रुपए का सम अश्योर्ड मैंने दोनों पॉलिसी में सेम रखा हुआ है, ताकि हम जो comparison कर पाएँ वो बिल्कुल फेयर comparison हो पाए। दोनों पॉलिसी में जो मैंने ड्यूरेशन रखा है, पॉलिसी टर्म रखा है, वो भी मैंने 20-20 साल का ही रखा है, ताकि कोई अलग जो है comparison क्लियरेंस इशू ना हो। लेकिन यहाँ पर अब हमें डिफरेंस देखने को मिल रहा है। प्रीमियम पेमेंट टर्म अगर bima ratna पॉलिसी के बारे में देखें तो 16 साल ही पैसा देना है, लेकिन lic dhan rekha की अगर बात करें तो वहां पर हमें 10 साल पैसा देना है। तो कहाँ 16 साल और कहाँ 10 साल, यानी कि bima ratna में 4 साल का डिस्काउंट, lic dhan rekha में पूरे 10 साल का डिस्काउंट। तो अगर इस हिसाब से देखा जाए तो lic Dhan Rekha is better than lic Bima Ratna. लेकिन रुकिए रुकिए, यहीं पर आपको डिसीजन लेके वीडियो एंड नहीं करना है। अब तो ये शुरुआत हुई है, अभी असली डिफरेंस तो बाकी है। इसमें मैंने कोई भी एडिशनल राइडर्स ऐड नहीं किए हैं, हालांकि आप कर सकते हैं एडिशनल राइडर ऐड कुछ प्रीमियम देने के साथ, but accidental death and disability benefit rider दोनों में बाय डिफॉल्ट आपको मिलेगा, इसलिए उसका यहाँ पर सम अश्योर्ड आपको 15 लाख रुपए अलग से दिख रहा होगा। अब हम यहाँ पर बात करते हैं दोस्तों प्रीमियम की, राइट। अब हम प्रीमियम के हिसाब से यहाँ पर देख लेते हैं कौन ज़्यादा फायदेमंद है। अभी हमने सिंपल प्रीमियम पेमेंट टर्म के हिसाब से देखा तो जो पलड़ा था वो धन रेखा का भारी था, क्योंकि 10 साल का एक अच्छा खासा डिस्काउंट हमें देखने को मिला, लेकिन bima ratna में मात्र 4 साल का। लेकिन अब प्रीमियम के हिसाब से देखें तो यहाँ पर ओवरऑल जो हमारा प्रीमियम जा रहा है ईयरली बेसिस में हम बात करते हैं, बाकी मंथली, क्वार्टरली, हाफ ईयरली आप फिगर्स आपके सामने आपको दिख रहे होंगे। ईयरली हम देखें 1,21,000 रुपये जा रहा है हमारा bima ratna पॉलिसी में, और lic dhan rekha में देखें तो भाई ये हो गया 1,64,324, बहुत बड़ा डिफरेंस। अब यहाँ पर आप सोच में पड़ गए होंगे यार अभी तक तो धन रेखा सही लग रहा था, अब तो bima ratna सही लग रहा है। तो प्रीमियम के हिसाब से lic dhan rekha plan पीछे रह गया और lic Dhan Ratna plan लोगों को अच्छा लगेगा क्योंकि यहाँ पर प्रीमियम कम है। लेकिन दोस्तों अब ध्यान से एक चीज और समझ लीजिए, Total Premium भी कैलकुलेट कर लीजिए। Total Premium यानी कि उन्नीस लाख छह हजार दो सौ दो रुपये Total Premium lic धन bima ratna plan में जा रहा है। लेकिन उसके comparison में अगर बात करें lic के धन रेखा प्लान की तो यहाँ पर आपको 16 लाख रुपए ही पैसा देना है। हालांकि एक लाख चौसठ हजार रुपये आपका प्रीमियम ईयरली ज्यादा था, क्यों? क्योंकि वहां पे 10 साल आपको पैसा नहीं देना, तो ऑब्वियस सी बात है आपका प्रीमियम बढ़ जाएगा, राइट। ये वजह थी वहां पर प्रीमियम ज्यादा होने की। लेकिन यहाँ पर पैसा अब हो गया कम। अब फिर से आप इस दुविधा में फंस गए होंगे कि अब Total Premium के comparison के हिसाब से देखा जाए तो फिर से Dhan Rekha plan is looking better than lic Bima Ratna. But you don't have to stop here, the main factor, the main difference is coming up now. अब यहाँ पर Total Return की बात करते हैं। जैसा कि मैंने बताया दोनों पॉलिसीज में गारंटीड रिटर्न मिल रहा है। 33 लाख रुपए का रिटर्न हमको यहाँ पर देखने को मिल रहा है lic के bima ratna पॉलिसी में और के बाद। लेकिन अब हम बात कर लेते हैं lic dhan rekha। यहाँ पर 29,25,000 का मुझे रिटर्न देखने को मिला, उसमें से मैंने Total Premium मेरा सोलह लाख ग्यारह हजार तीन सौ अट्ठानबे रुपये माइनस कर दिया। तो अब यहाँ पर देखिए बिल्कुल डिफरेंस, अब फिर से एक दुविधा सामने, तेरह लाख तेरह हजार रुपए। अभी तक हमको कभी कोई कभी कोई प्लान अच्छा लग रहा था, अब हमने जब टोटल नेट प्रॉफिट की बात करी तो यहाँ पर अब हमें दिख रहा है भाई तेरह लाख तिरानबे हजार वाला प्लान फिर से बढ़िया दिख रहा है, क्योंकि वो हमें धन रेखा प्लान से ज्यादा रिटर्न दे पा रहा है। हालांकि दोनों पॉलिसीज गारंटीड है, इसमें कोई if and but नहीं है, लेकिन अब हमें धन रेखा प्लान फिर से पीछे दिख रहा है और bima ratna plan हमें अच्छा लग रहा है। अगर हम इसका टोटल comparison करें, अगर मैं तेरह लाख तिरानवे हजार में से तेरह लाख तेरह हजार छह सौ दो रुपये माइनस कर दूं तो हमें पता चला कि भाई bima ratna plan हमको अस्सी हजार रुपये के आसपास अमाउंट ज़्यादा देकर जाएगा धन रेखा के मुकाबले। तो ये तो बात हो गई हमारे प्रीमियम की। अब इस प्लान को लेने के लिए मान लो कोई मिस्टर राम है, वो 15 लाख का bima ratna plan लेना चाहता है, तो उनको Per Day का लगभग 326 रुपये अगर वो बचा पाएंगे तो ये प्लान वो बड़ी easily monthly, quarterly, half yearly, yearly mode में वो कंटिन्यूअसली चला पाएंगे। लेकिन अगर आपको धनरेखा प्लान लेना है, मान लो कि मिस्टर श्याम है जिनको 15 लाख का धनरेखा प्लान लेना है, तो उनको 10 साल भले ही पैसा देना है लेकिन उसका जो प्रीमियम है वो बढ़ जाएगा, तो उनका Per Day का 441 रुपये उनको मैनेज करना पड़ेगा, तभी वो इस प्लान को कंटिन्यू कर पाएंगे। अब हम बात कर लेते हैं इस प्लान के मेन जो है वो टेबल के ऊपर। यहाँ पर इस टेबल में आपको मैं बिल्कुल कट टू क्लियर आपको कुछ फैक्टर्स के ऊपर बताने वाला हूँ, क्योंकि अभी तक हमें धनरेखा प्लान जो है वो समझ में आ रहा है कि भाई that that can be the best one, right. But now the main picture comes in the film.
अब यहाँ पर मेन डिफरेंस यहाँ पर सामने आने वाला है। इस टेबल को आपको बहुत ही ध्यान से देखना है दोस्तों, तब आप comparison को अच्छे से समझ पाएंगे। मैं इस वीडियो में अपनी तरफ से कोई भी comparison या कोई भी डिसीजन अपना कोई एडवाइस नहीं दे रहा हूँ। I am just giving you a comparison of both the plans. अब यहाँ पर ईयरली वाइज comparison आप देख सकते हैं, 30 साल के इससे बढ़ता हुआ प्रीमियम आपको दिख रहा होगा। यहाँ पर पूरा 16 साल का प्रीमियम जा रहा है, यहाँ पर मात्र 10 साल का प्रीमियम यहाँ पर आपको दिख रहा होगा। यहाँ पर यह भी दिख रहा होगा कि अगर नेचुरल डेथ हो गई हमारे पॉलिसी होल्डर की पहले साल में तो कितना पैसा मिलेगा। यहाँ पर केवल 75,000 अमाउंट मिल रहा है, अगले साल केवल 1.5 लाख, फिर 2,25,000, फिर 3 लाख। ये हालांकि बढ़ता हुआ है लेकिन बहुत कम है। 15 लाख रुपए का सम अश्योर्ड लेने के बाद अगर एक साल के बाद पॉलिसी होल्डर की डेथ होती तो सिर्फ 75,000 रुपए का रिस्क कवरेज। एक्सीडेंटल में डेथ होती तो फिर ठीक है 15,75,000 का risk coverage, but that's not not gonna be plays a major role. But when we talk about lic dhan rekha plan, हालांकि ये प्लान आपको 80,000 रुपए कम रिटर्न दे रहा है, ये बात हमें समझ में आ रही है, लेकिन बावजूद इसके LIC has a main objective to give you the life coverage, to give you protection in case of any unfortunate event in your life, right? तो वो मकसद यहाँ पर lic dhan rekha पूरा करता हुआ दिख रहा है, क्योंकि अगर पहले दिन, पहले साल पॉलिसी होल्डर की डेथ हो जाती है तो 18,75,000 रुपए का रिस्क कवरेज नॉमिनी को मिलने वाला है। अगर एक्सीडेंट के केस में डेथ हो जाती है तो 33,75,000 रुपए, और हर साल अमाउंट बढ़ता हुआ आपको दिख रहा होगा। चूंकि lic Bima Ratna plan में मैक्सिमम रिस्क कवरेज आपको 33 लाख रुपए, 18 लाख रुपए तक जा रहा है, लेकिन when we talk about lic dhan rekha plan, the maximum risk coverage that we can opt for 30 lakh and 45 lakh. That is a part of natural and accidental death. अब दोनों ही प्लान में रिटर्न्स की भी बात कर लेते हैं, यहाँ पर भी थोड़ा डिफरेंस है। 3,75,000 रुपए 18वें साल में, 3,75,000 रुपए 19वें साल में आपको मिलेगा, और बाकी बचा 25,50,000 रुपए आपको पच्चीसवें साल, सॉरी बीसवें साल में आपको मिल जाएगा जब आप 50 साल के हो जाएंगे। This is an example of 30 year age. तो टोटल थर्टी थ्री लाख रुपीस का रिटर्न देखने को मिला। But when we talk about lic dhan rekha plan, it is giving you return of 2 time of 1,50,000 rupees, यानी कि 10 साल के बाद आपको ये पैसा देगा, 15 साल के बाद पैसा देगा, यानी कि 10 साल 15वें साल में, और फिर 26,25,000 रुपए ये आपको लास्ट में भी देके जाएगा। तो टोटल यहाँ पर 29,25,000 रुपए का ये रिटर्न आपको देके जाएगा। उसके बाद हम कैश वैल्यू की बात करते हैं। मान लो आप पॉलिसी चलाते वक्त आपको कोई प्रॉब्लम हो गई, you are not able to you know make the payment of policy, you just want to surrender the policy, तो कितना सरेंडर अमाउंट बनेगा वो यहाँ पर आप देख सकते हैं। लेकिन यहाँ पर कैश वैल्यू के हिसाब से बिल्कुल अलग-अलग अमाउंट है, और लोन के हिसाब से भी यहाँ पर आप देख सकते हैं कौन सी पॉलिसी में कब कितना लोन लोगे तो कितना आपको मिलेगा। तो दोस्तों ये था वो टेबल प्लान। अब यहाँ पर हमें ये लग रहा है रिस्क कवरेज के हिसाब से अगर बात करें तो यहाँ पर lic dhan rekha plan is really far better than lic Bima Ratna policy. This is a kind of agent copy wherein I would like to show you the main difference of total. हालांकि मैंने वो बता दिया आपको टोटल कितना क्या ये प्लान था 864 lic Bima Ratna, 30 साल की एज में 15 लाख रुपए का सम अश्योर्ड हमने लिया था दोनों ही पॉलिसीज में।
जहां पर हमको lic Bima Ratna में 20 साल का 16 साल पैसा देना था, वहीं lic dhan rekha plan में हमको 20 साल का 10 साल ही पैसा देना है। टोटल मैंने बताया lic Bima Ratna plan में 19 लाख रुपए के बदले 33 लाख रुपीस आपको मिलने वाला है। But at the same time when we talk about Dhan Rekha plan, यहाँ पर हमको 16 लाख रुपए के बदले उनतीस लाख पच्चीस हजार रुपए मिलने वाला है। तो दोस्तों ये था वो comparison. यहाँ पर अब मैं एक तरीके से एक अनबायस्ड ओपिनियन बता देता हूँ, ये मेरी पर्सनल ओपिनियन नहीं है, लेकिन यहाँ पर अगर एज अ कस्टमर मैं बात करूँ, as not as a financial adviser, तो मैं यहाँ पर lic dhan rekha plan को सेलेक्ट करूंगा, क्योंकि मुझे अगर रिस्क कवरेज चाहिए, राइट, अगर मुझे एक सिक्योर्ड सेविंग स्कीम में इन्वेस्ट करना है, वो बात अलग है कि अगर मेरे पास 2-5 करोड़ का टर्म इंश्योरेंस है तो फिर मैं रिटर्न के हिसाब से बात करूंगा, और रिटर्न के हिसाब से भी अगर मैं बात करूं तो फिर मैं bima ratna में जाऊंगा, क्योंकि मुझे अस्सी हजार रुपए का प्रॉफिट वहां पे ज्यादा हो रहा है। लेकिन अगर मेरे पास एक अच्छा खासा टर्म इंश्योरेंस प्लान नहीं है, मैं, मैं टर्म इंश्योरेंस पे बिलीव नहीं करने वाला हूं, या फिर मैं टर्म इंश्योरेंस नहीं ले पाऊंगा, या फिर मुझे ऐसा लगता है कि टर्म इंश्योरेंस में रिटर्न नहीं मिलता, मुझे तो ऐसा प्लान चाहिए जिसमें मैं रहूं तो भी पैसा, नहीं रहूं तो भी पैसा, तो फिर मेरा ध्यान जाएगा lic dhan rekha की तरफ, क्योंकि वहां पर भले ही मुझे अस्सी हजार रुपए कम मिल रहा है, अ, bima ratna के अकॉर्डिंग, लेकिन मुझे लाइफ कवरेज बहुत ही ज्यादा मिल रहा है जो bima ratna मुझे नहीं दे पा रहा है। तो that was all for today. I hope you now have a better understanding about lic Bima Ratna plan 864 versus lic dhan rekha plan. I hope this video found you informative. If video found you informative, you don't have to please support me by subscribing our channel and don't forget to press the bell icon. Also share this video to maximum people so that they can also have a better clarity कि भाई कौन सी पॉलिसी ज्यादा फायदेमंद साबित हो सकती है। हमने इस वीडियो में बात करी कुछ फैक्टर्स के ऊपर, प्रीमियम पेमेंट टर्म के ऊपर, total premium, total return, life coverage, loan amount, surrender amount, बहुत सारे फैक्टर्स के ऊपर बात करी। तो ओवरऑल नतीजा ये निकल के आया, अगर एक अनबायस्ड ओपिनियन की बात करें तो lic dhan rekha is better in case we are focusing risk coverage, but if we are focusing return, Jeevan, uh, this the Bima Ratna policy is better. So all the policies have a specific goals, all the policies have specific objective. You have to decide कि भाई आपकी रिक्वायरमेंट क्या है। So that's all for today. Thank you so much for watching this video. Let's meet on another informative video. By the time, bear with me. Thanks a lot.